सुसाइटी प्रबंदक ने लगाए परशाषन पर आरोप गेहुं खरीदी बिड़ाणी शैपुरा के समी बैता सेवा सहिकारी संस्ता शैपुरा छेत्र में मद्परदेश शाषन द्वारा चल रही गेहुं खरीदी में आनी मित्ताइश सामने देखने को मिल रही है सुसाइटी में किसानों से पिरते कुंटर पर पल्लेदारी के नाम पर 30 रुपर लिए जा रहे हैं जिससे किसानों को सीधा नुकसान हो रहा है गेहुं करीदी थे समय तोल में लगे पल्लेदारों के मुँपर एवं किसानों के मुँपर मार्क्स नज़र नहीं आ रहे थे नजर आ रही है शहपुराय से लगा हुआ पाटन मात्र शोला किलों touch की दूरी पर r हाली में युद्व कोई से उजक्ता नहीं रखे जा रही है। केंद्रों पर पुलिस बलकी ववश्था नहीं है जारें पुलिस ववस्ता के बारे में तो बताया कि पुलिस सुभा शामियां आती है लेकिन दो दिन से नहीं आई है पर शार्षन पर आरोप लगाते हुए प्रवंदध मुन्ना साहु ने कहा आज तक शार्षन से एक रुपया भी नहीं मिला है ववस्ता के लिए किसानों से पैसा ल लोड़िंग सब उन पल्यदार करते हैं अब यहां से तलाई से लेकिन को लुकुल पूरा अंदर तक रखना पूरा पूरा तीसे हैं उसमें करमचारी भी है जो प्राइड अपन लगा है उनको भी देना पड़ता है उनको उच्छे अच्छावता नहीं है उनको उच्छे सब किसान दे दे के अपने अंदर करारा बफाल लेक्षान पटाथा आरा होते है प्रशारसां से मिलना चाहिए प्रवबस्ता कैसे बने आप पता आपके अंदर भी कराना है और अब यहां से शेपरा भी ले जा रहा है जे पी पे रहा हुँ से यहां से धी गया है तो वहां हो यहां से पांच को शेया और यहां तो शेया और एक किलो मीटर जाना पास यह नहीं पांच किलो मीटर को शेया अजिक नहीं होगा तो किछेए ना प्रांस्पोर्डन की कोई ववस्था नहीं है इसमें की छम्ता तेरह जार कुंटल की है